प्रधानमंत्री ने आपदा प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को वर्चुअल तरीके से किया संबोधित। आपदाओं की चुनौतियों से निपटने के लिए सामूहिक प्रयास पर दिया ज़ोर। राज्य की चार संसदीय क्षेत्रों में नामांकन जारी। पलामू सीट से भाजपा की बीडी राम ने किया नामांकन। समीर उरांव समेत अन्य दलों के प्रत्याशी भी करेंगे नामांकन। साहिबगंज ज़िले के राजमहल थाना क्षेत्र में एसिड अटैक से चार लोग झुलसे। सोते समय अपराधियों ने घटना को दिया अंजाम। सभी घायल बेहतर इलाज के लिए रेफर। और दो दिनों की राहत के बाद मौसम ने फिर ली करवट। चिलचिलाती धूप ने किया लोगों को परेशान। एक बार फिर हीट वेव चलने की संभावना। नमस्कार, खबरें झारखंड में आपका स्वागत है। मैं हूँ आसिया नाजली और अब समाचारों पर विस्तार से नज़र डालते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उत्तराखंड के दो दिवसीय दौरे के दूसरे दिन आज देहरादून में भारतीय वन सेवा के प्रशिक्षु अधिकारियों को संबोधित किया। इस दौरान राष्ट्रपति ने कहा कि विकास की यात्रा में जनजातियों की भागीदारी को सुनिश्चित करना भी वन विभाग के अधिकारियों का दायित्व है।
आज ये सर्वविदित है कि पृथ्वी की जैव विविधता एवं प्राकृतिक सुंदरता का संरक्षण अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य है, जिसे हमें अति शीघ्र करना है। वन एवं वन्य जीवों के संरक्षण और संवर्धन के जरिए मानव जीवन को संकट से बचाया जा सकता है। इसीलिए इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के अधिकारियों के दायित्व है कि मैं बहुत महत्वपूर्ण मानती हूँ उनको दायित्व को। आपकी सेवा के श्री पी श्रीनिवास जी, श्री संजय कुमार सिंह जी, श्री एस मणिकंदन जी जैसे अधिकारियों ने लाइन ऑफ ड्यूटी में अपने प्राण निछावर कर दिए और भी ऐसे बहुत से अधिकारी आपकी सेवा ने देश को दिए हैं, जिन्होंने पर्यावरण के लिए अतुलनीय कार्य किए हैं। उनकी चर्चा बहुत सम्मान से की जाती है। उन सभी को आप अपना रोल मॉडल एवं मेंटर बनाएँ एवं उनके दिखाए हुए आदर्श को अपने जिंदगी में लाएँ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज आपदा प्रबंधन पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को वर्चुअल तरीके से संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने आपदाओं की चुनौतियों से निपटने के लिए सामूहिक प्रयास पर जोर दिया। श्री मोदी ने कहा कि प्राकृतिक आपदाएँ सीमाओं से परे हैं, ऐसे में इस क्षेत्र में साझा प्रयास की जरूरत है। प्रधानमंत्री ने आपदा प्रबंधन के लिए बेहतर ढांचागत संरचना तैयार करने का भी सुझाव दिया।
Friends, we must invest in resilient infrastructure today for better tomorrow. Resilience needs to be factored into new infrastructure creation. Further, it also needs to be a part of post-disaster rebuilding. After disasters, the immediate focus is naturally on relief and rehabilitation.
Lok Sabha चुनाव के चौथे चरण के सिलसिले में सिंहभूम, खूंटी, लोहरदगा और पलामू संसदीय सीट के लिए नामांकन कार्य तेज हो गया है। पलामू से भाजपा प्रत्याशी बीडी राम ने आज नामजदगी का पर्चा दाखिल किया। इस मौके पर उनके साथ केंद्रीय मंत्री वीके सिंह और प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी समेत कई वरिष्ठ नेता मौजूद रहे। उधर लोहरदगा संसदीय सीट से समीर उरांव के नामांकन कार्यक्रम में गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल शामिल हो रहे हैं। दोनों जगहों पर भाजपा की ओर से जनसभा का भी आयोजन किया गया है। इधर लोहरदगा से कांग्रेस प्रत्याशी सुखदेव भगत कल नामजदगी का पर्चा दाखिल करेंगे। इस दौरान कांग्रेस और इंडी गठबंधन के कई वरीय नेता मौजूद रहेंगे। इस बीच झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक चमरा लिंडा ने निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा की थी और आज वे लोहरदगा सीट के लिए नामजदगी का पर्चा दाखिल कर रहे हैं। उधर राजमहल लोकसभा सीट से भी झामुमो के वरिष्ठ नेता और विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा की है। भारतीय जनता पार्टी के खूंटी लोकसभा प्रत्याशी और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि उनकी पार्टी जो वायदे करती है उसे पूरा भी करती है। कल खूंटी में अपना नामांकन दाखिल करने के बाद जनसभा को संबोधित करते हुए श्री मुंडा ने विपक्ष पर भी निशाना साधा।
आत्मिक ढंग से अवसर मिला और मैंने पूजा अर्चना की सबके कल्याण के लिए।
थोड़ा हम लोग तरफ भी वीडियो घुमा दीजिए ठीक है।
और जिस तरीके से देश आगे बढ़ने की दिशा में आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में हम सब काम कर रहे हैं, आगे हम काम करें जनता के में और ये जीत जनता की जीत हो, ऐसे प्रार्थना के साथ सबका प्रगति, सबके जीवन में खुशहाली आए, ये मनोकामना।
खूंटी से कांग्रेस प्रत्याशी कालीचरण सिंह मुंडा ने भी अपना नामांकन कल दाखिल किया। पार्टी की ओर से यहां शक्ति प्रदर्शन भी किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन, कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर समेत अन्य लोग भी शामिल हुए। इस दौरान श्री मुंडा ने कहा कि पिछले पांच वर्षों में खूंटी में कोई काम नहीं हुआ है।
है और कांग्रेस का सुना दूं, बिरसा कॉलेज खड़ा किया है, बिरसा मिर्च पार्क खड़ा किया है, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय उसके नाम में है और और माझी के चिड़ियाखाना जू जैविक उद्यान खड़ा किया है। इन लोग को गिना है हमको कौन कौन का किया है। इन लोग झूठा और ढोंगी का काम करता है।
तो इस बार क्या लग रहा है कि जीत का अंतर?
अंतर हम लोग एक लाख वोट से ज्यादा वोट से जीतेंगे।
लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए प्रचार आज शाम समाप्त हो जाएगा। राजनीतिक दलों के शीर्ष नेता रैलियां और रोड शो कर रहे हैं। तेरह राज्यों की नवासी लोकसभा सीटों पर शुक्रवार को मतदान होगा।
असम, बिहार, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, राजस्थान, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और जम्मू कश्मीर वह तेरह राज्य होंगे जहां दूसरे चरण में वोटिंग होनी है। दूसरे चरण में खास चर्चा केरल की वायनाड सीट की है, जहां से कांग्रेस नेता राहुल गांधी चुनाव लड़ रहे हैं। इसके अलावा ओम बिरला, भूपेश बघेल, हेमा मालिनी, अरुण गोविल, शशि थरूर और राजीव चंद्रशेखर की सीटों पर भी दूसरे चरण में मतदान होना है। तो तेरह राज्यों की अट्ठासी सीटों पर दूसरे चरण में मतदान।
लोकसभा चुनाव के दूसरे और तीसरे चरण के लिए चुनाव प्रचार तेज हो गया है। सभी दलों के शीर्ष नेता धुआंधार प्रचार कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम मध्य प्रदेश के अंबिकापुर में एक जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि भाजपा आतंकवाद और नक्सलवाद के खिलाफ बड़ी कार्रवाई कर रही है। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पर भी निशाना साधा।
आशीर्वाद मांगा था। आपने मेरी बात का मान रखा और इस भ्रष्टाचारी पंजे को साफ कर दिया।
और आज देखिए, आप सबके आशीर्वाद से सरगुजा की संतान, आदिवासी समाज की संतान आज छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री के रूप में छत्तीसगढ़ के सपनों को साकार कर रहा है।
इधर विपक्ष के भी शीर्ष नेता चुनावी सभा और रोड शो कर रहे हैं।
गौरतलब है कि उड़ीसा में लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव साथ साथ हो रहे हैं। राज्य में मुख्य मुकाबला बीजेडी, बीजेपी और कांग्रेस के बीच है। वहीं तेलंगाना में वीआरएस के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव राज्य के मिरियालगुडा में आज एक चुनावी जनसभा करेंगे और मतदाताओं से अपने दल के पक्ष में मतदान करने की अपील करेंगे।
लोहरदगा लोकसभा सीट के लिए 13 मई को मतदान होना है। इस क्षेत्र में गुमला जिला भी पड़ता है। यहाँ मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए स्वीप के तहत लगातार जागरूकता कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। जिला प्रशासन द्वारा स्वीप के तहत मतदाताओं को जागरूक करने के उद्देश्य से भारत स्काउट और गाइड के माध्यम से आज जागरूकता रैली निकाली गई। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त कर्ण सत्यार्थी सहित अन्य वरीय अधिकारियों ने जिला मुख्यालय स्थित संत इग्नेशियस हाई स्कूल के प्रांगण से इस जागरूकता रैली को रवाना किया। इस दौरान उन्होंने लोगों से शत प्रतिशत मतदान की अपील की। अर्जुन अवार्ड से सम्मानित ओलंपियन माइकल किंडो की धरती सिमडेगा अंतर्गत कुरडेग में स्वीप के तहत मतदाता जागरूकता कार्यक्रम के तहत हॉकी मैच का आयोजन किया गया। प्रतियोगिता के महिला वर्ग में कम्हार डिपा और पुरुष वर्ग में निर्मला उच्च विद्यालय की टीम ने जीत हासिल की। इस दौरान हॉकी सिमडेगा के पदाधिकारियों ने खिलाड़ियों का उत्साह बढ़ाया। मौके पर सभी ने लोकसभा चुनाव में वोटिंग की शपथ ली। मतदाताओं को जागरूक करने के लिए संत जेवियर और मारवाड़ी कॉलेज के विद्यार्थियों ने कल मोराबादी मैदान में प्रभात फेरी का आयोजन किया। इस दौरान चुनावी साक्षरता क्लब के विद्यार्थियों ने स्लोगन के साथ मतदान करने की लोगों से अपील की। मौके पर अनुमंडल पदाधिकारी उत्कर्ष कुमार ने कहा कि ये प्रभात फेरी मतदाताओं को नई सुबह की ओर ले जाने का प्रयास है। उन्होंने ये भी कहा कि मतदान आपको लोकतंत्र को मजबूत करने की शक्ति प्रदान करता है।
आगामी लोकसभा चुनाव में जामताड़ा जिले के आवश्यक सेवा से जुड़े कर्मियों को डाक मतपत्र के माध्यम से मतदान करने की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इसके लिए जिला प्रशासन द्वारा सभी आवश्यक प्रक्रिया पूरी की जा रही है। वरीय पदाधिकारी सह निदेशक आईटीडीए जुगनू मिंज ने इस सिलसिले में प्राधिकृत इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के प्रतिनिधियों के साथ बैठक कर पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान करने की आवश्यक प्रक्रिया की जानकारी दी। मौके पर जिला जनसंपर्क पदाधिकारी रश्मि सिंह ने मीडिया संस्थानों से जुड़े प्रतिनिधियों को सुविधा का लाभ लेने के लिए निर्धारित प्रपत्र भरकर जिला जनसंपर्क कार्यालय को उपलब्ध कराने की अपील की, ताकि इन प्रपत्रों की जांच कर उन्हें समय पर पोस्टल बैलेट की सेवा उपलब्ध कराई जा सके। साहिबगंज जिले के राजमहल थाना क्षेत्र में एसिड अटैक से चार लोग झुलस गए हैं, जिनका स्थानीय स्तर पर उपचार चल रहा है। ये लोग छत पर सोए हुए थे, तभी अपराधियों ने इस घटना को अंजाम दिया। राजमहल अनुमंडल पदाधिकारी कपिल देव और एसडीपीओ विमलेश त्रिपाठी ने मौके पर पहुंचकर जानकारी ली। चारों को बेहतर इलाज के लिए रेफर किया गया है। कोडरमा के झुमरी तलैया शहर में गोदाम में आग लगने से अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया। देखते ही देखते आग ने यहां विकराल रूप धारण कर लिया। घटना की सूचना पर पहुंची दमकल की टीम ने बड़ी मुश्किल से आग पर काबू पाया। बताया जाता है कि जहां अगलगी की घटना हुई वहां धागा बटन का गोदाम था और उससे सटे कई और दुकान थे। गनीमत ये रही कि दमकल ने आग पर काबू पा लिया, नहीं तो यहां बड़ी घटना घट सकती थी। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक इस घटना में लगभग पांच लाख रुपए का नुकसान हुआ है। बढ़ते हैं आगे। हजारीबाग जिले के कोर्रा थाना क्षेत्र में एक होटल में भीषण आग लगी, जिसमें लाखों रुपए के नुकसान का अनुमान है। बाद में अगलगी की सूचना अग्निशमन विभाग को दी गई। हालांकि जब तक अग्निशमन वाहन पहुंचती तब तक आग ने विकराल रूप ले लिया था। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि अगलगी की ये घटना शॉर्ट सर्किट की वजह से हुई है।
है कि यहाँ हरनगंज मोहल्ले के चारों ओर लगभग छः से सात शादी घर हो गए। अगल बगल हम लोग को बारह एक दो बजे तीन बजे रात तक जो है कोई ऐसा दिन नहीं है कि आवाज़ से इतना परेशानी है। लेकिन जिला प्रशासन से हम लोग यही मांग।
धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से आईआरटीसी लिमिटेड के सौजन्य से उत्तर भारत और रामलला के दर्शन के लिए Bharat Gaurav special tourist train 18 मई को चलाई जाएगी, जो संथाल परगना से होकर गुजरेगी।
आईआरटीसी कोलकाता के मुख्य पर्यवेक्षक निखिल प्रसाद ने साहिबगंज में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर 18 मई को चलने वाली Bharat Gaurav special tourist train में बुकिंग, शहर में बस से घूमने, होटल में ठहरने और खाने पीने जैसी सुविधाओं के बारे में विस्तृत जानकारी साझा की। उन्होंने बताया कि यात्रा में प्रति व्यक्ति को टिकट पर 33 प्रतिशत डिस्काउंट दिया जा रहा है, जिसके बाद प्रति व्यक्ति कुल किराया सत्रह हजार नौ सौ रूपए देय होगा।
डिस्काउंट करके हमारा जो प्राइस है सत्रह हज़ार नौ सौ रुपया आ रहा है। एक व्यक्ति को सत्रह हज़ार नौ सौ रुपया देना पड़ेगा। और ये जो पैकेज है, ये जो टूर है, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट है, जिसमें कि वो देखो अपना देश के तहत ये प्रोजेक्ट लॉन्च किए हैं और ये स्कीम जब से लॉन्च हुआ तब से सफलतापूर्वक चल रही है ये।
उन्होंने बताया कि देखो अपना देश के तहत संचालित इस विशेष ट्रेन से पर्यटक माता वैष्णो देवी, हरिद्वार, ऋषिकेश, मथुरा, वृंदावन सहित अयोध्या स्थित श्री रामलला के मंदिर का भी दर्शन कर सकेंगे।
आईआरसीटीसी के द्वारा भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन चलाया जा रहा है, जो कि 18 मई को यह ट्रेन चलेगी और इसमें हम लोग वैष्णो देवी, मथुरा, वृंदावन, अयोध्या, रामलला का दर्शन कराते हुए हम लोग 26 तारीख को वापस आएंगे।
Bharat Gaurav special tourist train 18 मई को न्यू जलपाईगुड़ी से चलकर मालदा, रामपुरहाट, दुमका और भागलपुर के रास्ते जमालपुर, किऊल और पटना से होते हुए गुजरेगी। उम्मीद की जानी चाहिए कि इस ट्रेन से देश में धार्मिक पर्यटन को नया आयाम मिलेगा और जन सामान्य देश के विभिन्न भागों में स्थित धार्मिक और पौराणिक महत्व के धरोहरों को साक्षात देख सकेंगे। साहिबगंज से संजय गुप्ता की रिपोर्ट। यात्रियों की सुविधा के मद्देनजर धनबाद के रास्ते कोयम्बटूर बरौनी के बीच स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। Coimbatore Barauni Coimbatore special train Katpadi Vijayawada, Vizianagaram, Jharsuguda, Ranchi, Bokaro, Dhanbad, Madhupur, Jasidih, Kiul के रास्ते गुजरेगी। ये स्पेशल ट्रेन 23 अप्रैल से 25 जून तक प्रत्येक मंगलवार को कोयम्बटूर से ग्यारह बजकर पचास मिनट पर खुलेगी और गुरुवार को सात बजकर पांच मिनट पर धनबाद पहुंचेगी। धनबाद से ये ट्रेन सात बजकर पंद्रह मिनट पर आगे के लिए प्रस्थान करेगी। उसी प्रकार बरौनी कोयम्बटूर स्पेशल 26 अप्रैल से 28 जून तक प्रत्येक शुक्रवार को बरौनी से प्रस्थान कर शनिवार को पांच बजकर पचास मिनट पर धनबाद पहुंचेगी और यहां से छह बजे आगे के लिए प्रस्थान करेगी और कोयम्बटूर पहुंचेगी। वहीं भारतीय रेल ने धनबाद से भुवनेश्वर के बीच चलने वाली ट्रेन की परिचालन अवधि में भी विस्तार किया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू उत्तराखंड के दो दिवसीय दौरे पर हैं और वे विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल हो रही हैं। उन्होंने ऋषिकेश में गंगा आरती में भी हिस्सा लिया।
दो दिनों की राहत के बाद मौसम ने आज से फिर करवट बदली है। आज सवेरे से चिलचिलाती धूप ने लोगों को परेशान किया। रांची स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार राज्य के कई इलाकों में आगामी 27 अप्रैल तक एक बार फिर हीट वेव चलने की संभावना है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। और चलिए अब देखते हैं फटाफट अंदाज में जिलों की खबरें। लोकतंत्र के पर्व की आजकल छटा देखते ही बन रही है। पश्चिमी सिंहभूम में मतदाता जागरूकता अभियान के तहत कुमारटुंगी प्रखंड मुख्यालय में दीपमाला के माध्यम से मतदान का संदेश दिया गया। जिले के सदर प्रखंड और नगर परिषद क्षेत्र में भी स्वीप के तहत लोगों को वोटिंग के लिए प्रेरित और जागरूक किया गया। पलामू के पुलिस अधीक्षक के निर्देशानुसार आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर चैनपुर थाना अंतर्गत विभिन्न इलाकों में अधिकारियों ने जवानों के साथ पैदल मार्च किया और ग्रामीणों से बातचीत कर उन्हें बिना किसी भय, प्रलोभन, दबाव के मतदान करने के लिए प्रोत्साहित किया। पलामू में पुलिस ने लोकसभा चुनाव के मद्देनजर मेदिनीनगर के छह मुहान पर सघन वाहन जाँच अभियान चलाया। इस दौरान बगैर हेलमेट दोपहिया वाहन चलाने वालों और ट्रिपल लोड वाहनों को जब्त किया गया। बीस मोटरसाइकिल से पच्चीस हजार रूपए चालान राशि एकत्रित की गई। लोकसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद से चतरा में सोलह हजार नए मतदाताओं का नाम मतदाता सूची में जोड़ा गया है। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त रमेश घोलप ने इस बात की जानकारी साझा करते हुए कहा कि जिला प्रशासन निष्पक्ष, शांतिपूर्ण, भयमुक्त चुनाव कराने के लिए संकल्पित है। अब तक जिले में नशीले पदार्थों की धरपकड़ और छापेमारी के दौरान 18 करोड़ बहत्तर लाख से ज्यादा रुपए के नशीले पदार्थ जब्त किए गए हैं। साहिबगंज के उपायुक्त ने लोकसभा चुनाव के आलोक में सीआरपीएफ के डीआईजी जयदेव केसरी के साथ कार्यालय प्रकोष्ठ में बैठक कर निष्पक्ष और शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न करने को लेकर मंथन किया। इस दौरान मतदान केंद्रों, वज्रगृह और मतगणना स्थल पर सुरक्षा के साथ ही केंद्रीय पुलिस बल के आवासन से संबंधित मूलभूत सुविधाओं पर भी चर्चा हुई। देवघर में पुलिस ने नगर थाना क्षेत्र से एक व्यक्ति को गिरफ्तार करते हुए उसके पास से ब्राउन शुगर, गांजा और छह हजार छह सौ रुपए नकद बरामद किया। इस घटना के बाद आरोपी शख्स को जेल भेज दिया गया।
रांची के जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत हटिया रेलवे स्टेशन के पास से हथियार सहित दो लोग गिरफ्तार किए गए हैं। वरीय पुलिस अधीक्षक ने बताया कि इनके पास से हथियार का फर्जी लाइसेंस, एक नाली, बारह बोर का एक राइफल और बारह बोर की पाँच गोलियाँ बरामद की गई हैं।
और ये लोग जो है फर्जी लाइसेंस भी बनवाए हुए हैं। इन्होंने खुद स्वीकार किया, लखनऊ में बनाया है, न लखनऊ के नाम से है वो फर्जी लाइसेंस। और सेकंड थिंग है कि जिस जो दो आदमी गन को लेकर घूम रहे थे, लाइसेंस तीसरे आदमी के नाम से है।
देवघर उपायुक्त ने समाहरणालय स्थित district complaint monitoring control room and call centre और कार्मिक कोषांग का निरीक्षण किया। इस दौरान कॉल सेंटर में प्रतिदिन आ रहे फोन कॉल और सी विजिल ऐप पर आ रही शिकायतों से जुड़े प्रतिवेदन की जाँच करते हुए निर्वाचन आयोग द्वारा जारी एसओपी को लेकर संबंधित अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए। पूर्वी सिंहभूम में स्वतंत्र, निष्पक्ष और पारदर्शी लोकसभा चुनाव संपन्न कराने के उद्देश्य से अंतर्राज्यीय और अंतर जिला चेक पोस्ट सक्रिय हैं। जिले के उपायुक्त ने असामाजिक तत्वों पर नजर रखने के लिए सभी प्रकार के वाहनों की सघन जाँच का निर्देश दिया। चेक पोस्ट पर शराब, ड्रग्स, पैसा, उपहार के अवैध परिवहन पर गहन निगरानी रखी जा रही है। कोडरमा उपायुक्त ने लोकसभा चुनाव के मद्देनजर जयनगर प्रखंड सभागार में सेक्टर पदाधिकारी और सेक्टर पुलिस पदाधिकारियों के साथ बैठक की। इस दौरान उन्होंने जिले में शांतिपूर्ण तथा निष्पक्ष मतदान कराने में सेक्टर पदाधिकारियों की भूमिका और कार्य दायित्वों से संबंधित आवश्यक दिशा निर्देश दिए। आरपीएफ रांची ने ऑपरेशन सतर्क के अंतर्गत एक व्यक्ति के पास से शराब जब्त किया है। फ्लाइंग टीम द्वारा लोकसभा चुनाव के मद्देनजर स्टेशन चेकिंग के दौरान एक संदिग्ध शख्स भारी बैग के साथ प्लेटफॉर्म पर टहलते मिला। संदेह होने पर उसके बैग की तलाशी लेने पर उसके अंदर बारह शराब की बोतलें मिली। उसने इसे बिहार ले जाकर ऊँची कीमत पर बेचने की योजना का खुलासा किया। शराब को जब्त कर शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। और अब बात करते हैं कारोबार जगत की।
National asset reconstruction company limited के नए प्रावधान के अधीन श्रेय इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस लिमिटेड ने हरदयाल प्रसाद को अपना नया सीईओ नियुक्त किया।
महिंद्रा एंड महिंद्रा की फाइनेंशियल सर्विस देने वाली महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस के साथ धोखाधड़ी का मामला आया सामने।
खुदरा वाहन कर्ज में लगभग 150 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी का मामला सामने आने के बाद महिंद्रा फाइनेंस के निदेशक मंडल की बैठक को 30 मई तक टाल दिया गया है।
भारत में हवाई यात्रियों की संख्या में लगातार हो रही है बढ़ोतरी। 21 अप्रैल को ही घरेलू हवाई यात्रियों की संख्या एक दिन में रिकॉर्ड स्तर तक पहुँची।
वोडाफोन आइडिया का 18,000 करोड़ रुपए का एफपीओ तीन दिनों में 6.99 गुना सब्सक्राइब हो गया है। इसमें हर कैटेगरी के निवेशकों का हिस्सा पूरा भर गया है। शुरुआती कारोबार में इसमें तेजी देखी और ये 12 फीसदी तक उछल गया।
मार्केट वैल्यूएशन के लिहाज से देश की सबसे बड़ी कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज ने वित्त वर्ष 2023-24 की चौथी तिमाही के नतीजे किए जारी। अरबपति कारोबारी मुकेश अंबानी की कंपनी का मार्च तिमाही में नेट प्रॉफिट तकरीबन रहा फ्लैट।
भारी उद्योग मंत्रालय को एडवांस्ड केमिस्ट्री सेल विनिर्माण उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना के तहत 10 गीगावाट की दोबारा निविदा में सात कंपनियों की बोलियाँ मिली हैं।
खेल जगत की महत्वपूर्ण खबरों को अब देखते हैं फटाफट अंदाज में।
आईपीएल में आज होने वाले मैच में दिल्ली कैपिटल्स का सामना गुजरात टाइटंस के साथ। दिल्ली की टीम छह अंक के साथ अंक तालिका में आठवें स्थान पर, वहीं गुजरात की टीम आठ अंक के साथ छठवें स्थान पर।
इंडियन प्रीमियर लीग में कल खेले गए मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स ने चेन्नई सुपर किंग्स को छह विकेट से हरा दिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए चेन्नई की टीम ने चार विकेट पर 210 रन बनाए। जवाब में लखनऊ की टीम ने 19.3 ओवर में चार विकेट बाकी रहते हुए लक्ष्य हासिल कर लिया।
कल खेले गए मैच में आर्सेनल ने चेल्सी को पाँच शून्य से हरा दिया। इस जीत के साथ आर्सेनल ने अंक तालिका के शीर्ष पर तीन अंक की बनाई बढ़त।
एस्टन विला के मैनेजर उनाई एमरी ने क्लब के साथ अपना करार 2027 तक बढ़ा लिया है। एमरी नवंबर 2022 में स्टीवन जेरार्ड के स्थान पर विला के मैनेजर बने थे। एमरी ने क्लब को सातवें स्थान पर फिनिश करने में मदद की। वहीं क्लब ने यूरोप का कॉन्फ्रेंस लीग में भी क्वालिफाई किया।
लेस्टर सिटी ने प्रीमियर लीग में वापसी की ओर मजबूती से कदम बढ़ा लिए। चैंपियनशिप में लेस्टर ने अब्दुल फतावू की हैट्रिक की मदद से साउथ हैम्पटन को पाँच शून्य से हरा दिया।
जन्मजात विकृतियाँ वे विकासशील अंगों या अंग समूहों की असामान्य या अपूर्ण विकास की स्थितियाँ होती हैं जो जन्म के समय होती हैं। ये विकृतियाँ बच्चे के शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकती हैं। इसके कौन कौन से कारण हो सकते हैं, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
कंजेनाइटल डिफॉर्मिटीज यानी शिशु में जन्म से ही किसी प्रकार की विकृति होना, जिसके कई कारण हो सकते हैं। कई बार गर्भावस्था के दौरान की गई लापरवाही, आनुवंशिक कारणों या फिर किसी अन्य कारण से शिशु जन्मजात विकृति से ग्रस्त हो जाता है।
बेबी को पूर्ण तरीके से पहले दो दिन में देखें ठीक से कि वो ठीक से सांस ले रहा है, नीला नहीं पड़ रहा है, पेशाब ठीक टाइम पे कर रहा है, लैट्रिन ठीक टाइम पे कर रहा है, उल्टियाँ नहीं कर रहा है, पेट की सूजन नहीं है। तो ये सारे लक्षण होते हैं कोई कंजेनाइटल बर्थ डिफेक्ट के। इसके अलावा उसको एग्जामिन करें, खुद भी एग्जामिन करें और एक दफ़ा किसी पीडियाट्रिशियन से या बच्चों के डॉक्टर से एग्जामिन कराएँ, देखें कि उसका सिर बड़ा तो नहीं है, सिर पिलपिला तो नहीं है, कोई उसकी रीढ़ की हड्डी की जगह कोई फोड़ा तो नहीं है और उसको कोई तालू में डिफेक्ट तो नहीं है या जीभ कटावा नहीं है या आंखें उसकी साफ है, कहीं सफ़ेद तो नहीं है आंखें। हाथ पैरों को देखें कि हाथ पैरों का जो साइज़ है और उनकी जो ओरिएंटेशन है वो ठीक है, कहीं टेढ़े तो नहीं है हाथ पैर। पेट को देखें कि कोई पेट से बाहर कोई आंतलियाँ तो नहीं निकल रही है, कोई स्वेलिंग तो नहीं है। और लैट्रिन का रास्ता देखें कि भाई वो बना हुआ है या नहीं बना हुआ है। नॉर्मल दिखते हुए बच्चे को भी हम स्क्रीनिंग करते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि उसकी कान की हियरिंग की जांच करते हैं, उसकी आंखों की जांच करते हैं, उसका ब्लड का एक छोटा सा टेस्ट करते हैं जिससे मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स उनको हम डिटेक्ट कर सकते हैं। और हम पल्स ऑक्सीमीटर जो होता है जिससे हम सैचुरेशन और ऑक्सीजन देखते हैं, ये लगा के भी कई कंजेनाइटल हार्ट डिफेक्ट्स जो वैसे नहीं पता चलती है, पता चल जाती है।
कुछ विकृतियाँ अत्यधिक गंभीर होती हैं और शिशु।
इस रिपोर्ट के साथ ही इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरों के लिए आप बने रहिए दूरदर्शन के साथ। लेकिन चलते चलते फिर से सुर्खियों पर एक नजर। प्रधानमंत्री ने आपदा प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को वर्चुअल तरीके से किया संबोधित। आपदाओं की चुनौतियों से निपटने के लिए सामूहिक प्रयास पर दिया जोर। राज्य के चार संसदीय क्षेत्रों में नामांकन जारी। पलामू सीट से भाजपा की बीडी राम ने किया नामांकन। समीर उरांव समेत अन्य दलों के प्रत्याशी भी करेंगे नामांकन। साहिबगंज जिले के राजमहल थाना क्षेत्र में एसिड अटैक से चार लोग झुलसे। सोते समय अपराधियों ने घटना को दिया अंजाम। सभी घायल बेहतर इलाज के लिए रेफर। और दो दिन की राहत के।